Hello friends, नमस्कार, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों मैं राकेश सिंह आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने YouTube channel Gyan Ka Adda पर। दोस्तों आज हम चर्चा करने वाले हैं चैप्टर नंबर 3 के बारे में। दो चैप्टर हम पढ़ चुके हैं साइंस के अंदर, आज हम चर्चा करेंगे 3 नंबर चैप्टर के बारे में। और आज हम पढ़ने वाले हैं आनुवंशिकता के बारे में, आनुवंशिकी के बारे में, यानी जेनेटिक्स के बारे में। तो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होगा, बहुत शानदार होगा, आपको अंत तक देखना है। और जो भी मैं आपको इंपॉर्टेंट बातें बताता हूँ उनको अच्छे से लिखना है, नोट्स आपको तैयार करने में बार बार आपको बोलता हूँ, है ना। जैसा कि आपको पता है मैं पूरी साइंस आपको करवाने वाला हूँ 10th class की विद न्यूमेरिकल, यानी एक भी क्वेश्चन या एक भी topic नहीं छोड़ूंगा, ये मैं आपसे दावा करता हूँ। बस आपका काम है अच्छे से पढ़ने का। अब पता नहीं क्लास कब, मतलब आपकी ऑफलाइन क्लासें कब स्टार्ट होंगी स्कूल के अंदर, वो अभी तक कोई पता नहीं है, अभी तक तो परीक्षा भी नहीं हुई है। तो मान के चलो टाइम लगेगा, तो तैयारी कर सकते हो आप अच्छे से, है ना। स्कूल लगे या नहीं लगे वो बात आगे की है, वो भगवान के हाथ में है, कब करेगा सही स्थिति को वो हम हमारे ऊपर डिपेंड नहीं है। हाँ, कुछ ख्याल हमें भी रखना है कि इस प्रकार से हम मतलब इस लॉकडाउन का मतलब फ़ायदा उठाएं पढ़ाई के अगर तरीके से देखें तो, या किस प्रकार से बच के रहें, वो सारा काम अपना है। लेकिन हमारा काम है अच्छे से पढ़ने का घर बैठ के। तो पढ़ाने के लिए आपका भाई राकेश याग आपके लिए तैयार है, अच्छे से आपको पढ़ाने की कोशिश करेगा। तो आपका काम है सिर्फ पढ़ने का। तो उम्मीद करता हूँ आप अच्छे से पढ़ भी रहे होंगे। अगर आपने अभी तक आपको इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन को प्रेस करेंगे और Telegram पर फॉलो जरूर करेंगे। Telegram का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप फॉलो कर लें। चलिए आज का topic स्टार्ट करते हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं आनुवंशिकता के बारे में। किसके बारे में? आनुवंशिकता के बारे में। हमारा जो चैप्टर नंबर 3 है, Chapter-3, आज हमारा कौन सा चैप्टर है? चैप्टर नंबर 3। एक मिनट भाई, कौन सा चैप्टर है? चैप्टर नंबर 3 है आज। और चैप्टर नंबर 3 का जो नाम है वो है आनुवंशिकी। आनुवंशिकी क्या नाम है? आनुवंशिकी। अच्छा, आनुवंशिकी जो चैप्टर है वो कितने नंबर का है ये भी तो हमें पता होना चाहिए। जिस प्रकार से हमारा 2 नंबर चैप्टर कितने नंबर का था, 2 नंबर चैप्टर था 6 नंबर का, उसी प्रकार से ये जो 3 नंबर चैप्टर ये कितने नंबर का है ये हमें पता होना चाहिए। तो आप ध्यान रखोगे ये जो 2 नंबर चैप्टर 3 नंबर चैप्टर है ये कितने अंक का है? ये है 4 अंक का। कितने अंक का है? 4 अंक का। यानी टोटल कितने नंबर का आएगा ये चैप्टर? 4 नंबर का आएगा, ठीक है। और चैप्टर का नाम क्या है? आनुवंशिकी। तो सबसे पहले हम यहीं से स्टार्ट करेंगे हमारे चैप्टर को। हमारे चैप्टर को यहीं से स्टार्ट करेंगे। यह आनुवंशिकी है क्या, आनुवंशिकी है क्या, इसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। तो आप हेडिंग लगा सकते हैं आनुवंशिकी। आनुवंशिकी। तो आनुवंशिकी के बारे में चर्चा करते हैं, पूरी डिटेल से मैं आपको बात बताऊंगा जो आपकी 10th class में दे रखी है, वो सारी बातें मैं आपको बताऊंगा। बस आपका काम है अच्छे से समझने का एक एक बात को।
एक एक बात को अच्छे से समझने का आपका काम है। एक मिनट रुकिए भाई, है ना। तो जो भी मैं आपको इंपॉर्टेंट बातें बताता हूँ उनको अच्छे से आप तैयार कर लीजिए, लिख लीजिए। हाँ, आनुवंशिकी है क्या, इसके बारे में चर्चा करते हैं। आनुवंशिकी का मतलब क्या है? आनुवंशिकी का मतलब क्या है? यानी जीव विज्ञान की वह शाखा, जीव विज्ञान की वह शाखा, अच्छे से आप लिखोगे इस बात को, जीव विज्ञान की वह शाखा, जीव विज्ञान की वह शाखा जिसमें सजीवों के लक्षणों, जिसमें सजीवों के लक्षणों, सजीवों के लक्षणों, यानी जीव विज्ञान की ऐसी शाखा, यानी बायोलॉजी की ऐसी शाखा, बायोलॉजी की ऐसी शाखा जिसमें सजीवों के लक्षणों की आनुवंशिकता का, सजीवों के लक्षणों की आनुवंशिकता का, आनुवंशिकता का तथा विभिन्नता का अध्ययन किया जाता है, अध्ययन किया जाता है, उसे आनुवंशिकी कहते हैं। क्या कहते हैं? उसे आनुवंशिकी कहते हैं, आनुवंशिकी कहते हैं। ये बात आप अच्छे से ध्यान रखोगे, एक एक बात मैं आपको अच्छे से बताने की कोशिश कर रहा हूं। यानी आनुवंशिकी है क्या? जीव विज्ञान यानी बायोलॉजी की ऐसी शाखा, बायोलॉजी की ऐसी शाखा जिसमें सजीव जो होते हैं, सजीव उनके जो लक्षण होते हैं उनके लक्षणों की आनुवंशिकता का अध्ययन किया जाता है। अब ये आनुवंशिकता क्या है इसके बारे में आपको बताऊंगा, लेकिन एक एक शब्द को देखो क्या क्या बोलना चाह रहा है। यानी जीव विज्ञान बायोलॉजी की वह शाखा जिसमें सजीवों के लक्षणों का क्या किया जाता है, आनुवंशिकता का और उनकी विभिन्नता का अध्ययन किया जाता है। अब ये विभिन्नता क्या है और आनुवंशिकता क्या है, हमें पढ़ना है। आनुवंशिकता क्या है और ये जो लक्षण है ये लक्षण कौन से हैं, ये लक्षण कौन से, ये आनुवंशिक लक्षण हैं, कौन से लक्षण हैं, आनुवंशिक लक्षण। तो इनके बारे में आपको बताऊंगा, लेकिन आप एक बात ध्यान रखोगे, उम्मीद करते हैं इस परिभाषा आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। यानी जीव विज्ञान की ऐसी शाखा जिसमें सजीवों के लक्षणों का क्या किया जाता है, सजीवों के लक्षणों की आनुवंशिकता और उसकी विभिन्नता का अध्ययन किया जाता है, उसे हम क्या बोलते हैं, आनुवंशिकी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? आनुवंशिकी बोलते हैं। अब इसे जेनेटिक्स भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इसे जेनेटिक्स भी कहा जाता है। इसे हम क्या कहते हैं? जेनेटिक्स भी कहते हैं। ये बात भी आपको ध्यान रखनी है अच्छे से। इसका दूसरा नाम क्या है? जेनेटिक्स। क्या नाम है? जेनेटिक्स। और इस जेनेटिक्स शब्द की जो उत्पत्ति है वो कहाँ से हुई है? इस जेनेटिक्स शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई है? इसकी उत्पत्ति जो हुई है वो हुई है ग्रीक भाषा से। कहाँ से हुई है? ग्रीक भाषा से। ये बात आप अच्छे से ध्यान रखोगे।
आनुवंशिकी विज्ञान या फिर आनुवंशिकी को क्या कहा जाता है? जेनेटिक्स कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जेनेटिक्स। और जेनेटिक्स शब्द की जो उत्पत्ति है, ये शब्द जो आया है वो कहाँ से आया है? ग्रीक भाषा से आया है। कहाँ से आया है? ग्रीक भाषा से आया है। और इस शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था, ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है। इस शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसके द्वारा किया गया था? तो इस शब्द का जो सर्वप्रथम प्रयोग किया गया था वो किया गया था बेटसन नाम के व्यक्ति के द्वारा। किसके द्वारा? बेटसन व्यक्ति ने। बेटसन नाम के व्यक्ति ने कब किया था? 1905 में। 1905 में बेटसन ने इस जेनेटिक्स शब्द का क्या किया था? सर्वप्रथम प्रयोग किया था। ये बात आपको ध्यान रखनी है इसके बारे में। तो मैंने आपको आनुवंशिकी क्या है इसकी परिभाषा मैंने बताई और उम्मीद कर सकता हूं कि ये बात आपको समझ में आई होगी कि जीव विज्ञान की ऐसी शाखा यानी जीव विज्ञान की वह शाखा जिसमें सजीवों के लक्षणों की आनुवंशिकता और उनकी विभिन्नता का अध्ययन किया जाता है। आनुवंशिकता का मतलब होता है एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाना, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाना। और विभिन्नता का मतलब होता है कोई ना कोई अंतर स्पष्ट होना। जैसे मान लो कोई मतलब पिता है, ठीक है, और ये उसका पुत्र है, ये इस पुत्र की माता है, तो इनमें जो गुण है ना उसके अलावा कोई अलग गुण मिले या उस गुण में क्या आ जाए, विभिन्नता आ जाए, उसी को हम क्या बोलते हैं? विभिन्नता बोलते हैं। और दोस्तों विभिन्नता कोई ना कोई पाई जाती है। जैसे मान लो कोई भी बच्चा है, जैसे मैं मेरी बात करूं तो मेरे जो लक्षण है ना, मेरे अंदर एक ऐसा लक्षण जो मेरे माता और पिता से अलग है मेरे अंदर, है ना, उसको बोलते हैं विभिन्नता। क्यों? क्योंकि इसमें दो जगह से क्या आते हैं, गुणसूत्र आते हैं, एक तो माता से आते हैं, एक क्या आते हैं, पिता से आते हैं। अब दोनों जब आपस में मिलते हैं ना तो एक अलग प्रकार का गुण बना देते हैं, उसी को बोलते हैं विभिन्नता। तो ये बात हमें ध्यान रखनी है कि आनुवंशिकता और विभिन्नता का जहाँ अध्ययन किया जाता है उसे हम क्या कहते हैं? आनुवंशिकी कहते हैं। और आनुवंशिकी को हम जेनेटिक्स भी कहते हैं। और जेनेटिक्स शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई है? ग्रीक भाषा से हुई है। और इस जेनेटिक्स शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? बेटसन ने किया था। कब किया था? 1905 ईस्वी में। ये सारी बातें आपको ध्यान रखनी है और उम्मीद करते हैं बात आपको समझ में भी आई होंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। अब हम चर्चा करते हैं नेक्स्ट परिभाषा की। दोस्तों ये जो चैप्टर है ना, इस चैप्टर में ज़्यादा कुछ खास नहीं है। इस चैप्टर में कुछ परिभाषाएं दे रखी हैं और वही परिभाषाएं आपसे पूछी जाएंगी एग्जाम के अंदर। आपका जो बोर्ड का पेपर होगा ना, उस टाइम वही परिभाषाएं पूछी जाएंगी। तो इन परिभाषाओं को आप अच्छे से याद करोगे। इसमें कम से कम 30 से 35 परिभाषा हैं, 30 से 35 परिभाषा हैं और उन्हीं परिभाषाओं को आपको याद करना है। उन्हीं परिभाषाओं को आपको क्या करना है? याद करना है। जैसे आनुवंशिकी के बारे में पढ़ लिया, अब हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है आनुवंशिक लक्षण। आनुवंशिक लक्षण, आप हेडिंग लगाओगे आनुवंशिक लक्षण क्या होते हैं। अभी अभी मैंने बताया था ना लक्षणों की वंशागति, तो उन्हें ही कहा जाता है आनुवंशिक लक्षण। क्या कहा जाता है? आनुवंशिक लक्षण कहा जाता है। अब ये होते क्या है आनुवंशिक लक्षण, इनके बारे में चर्चा करते हैं। अब देखिए कोई भी सजीव होता है, जब वो लैंगिक क्रिया करता है, क्या करता है? लैंगिक क्रिया करता है, तो लैंगिक क्रिया के समय जो युग्मक हैं उन युग्मकों के द्वारा विभिन्न लक्षणों का एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाना, उन विभिन्न लक्षणों का एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाना क्या कहलाता है? वो क्या होते हैं? आनुवंशिक लक्षण होते हैं। वो क्या होते हैं? आनुवंशिक लक्षण होते हैं। यानी किसी भी, समझना इस बात को, सजीवों में लैंगिक क्रिया के समय, लैंगिक क्रिया के समय, सजीवों में लैंगिक क्रिया के समय युग्मकों द्वारा लक्षणों का युग्मकों द्वारा लक्षणों का एक पीढ़ी से, लक्षणों का एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में संचरण होता रहता है, संचरण होता रहता है, उन्हें आनुवंशिक लक्षण कहते हैं, उन्हें आनुवंशिक लक्षण कहते हैं, आनुवंशिक लक्षण कहते हैं। उन्हें हम क्या कहते हैं? आनुवंशिक लक्षण कहते हैं। इस बात को समझोगे आप, मैंने क्या बताया कि सजीव जो होते हैं, सजीव, उनमें जब लैंगिक क्रिया होती है, और लैंगिक क्रिया क्या होती है मैंने आपको बताया था, जब शुक्राणु और अंडाणु आपस में मिलते हैं ना, उसी क्रिया को क्या कहते हैं? लैंगिक क्रिया कहते हैं। तो उस लैंगिक क्रिया के समय जो युग्मक होते हैं, युग्मक मैंने बताया था, युग्मक दो प्रकार के होते हैं, एक होता है नर युग्मक, एक होता है मादा युग्मक। अगर आपने दूसरा चैप्टर अच्छे से पढ़ा है ना तो ये बातें आपको पता है सभी को। नर युग्मक क्या करते हैं? नर युग्मक शुक्राणु का निर्माण करते हैं, है ना, और मादा युग्मक अंडाणु का निर्माण करते हैं। ये बात मैंने पीछे बता रखी है, ठीक है। तो ये जो सजीव हैं इनमें जब लैंगिक क्रिया होती है, उस लैंगिक क्रिया के समय जो युग्मक होते हैं, शुक्राणु और अंडाणु जो होते हैं ना, उनके द्वारा लक्षणों का एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में क्या होता रहता है? संचरण होता रहता है। जैसे मान लो ये कोई व्यक्ति है, इसकी शादी हो गई इसके साथ, है ना, इस लेडीज के साथ शादी हो गई, तो इसका शुक्राणु और इसका अंडाणु मिलकर आपस में कहाँ चले जाते हैं? इनके संतान में चले जाते हैं। फिर इसकी भी क्या कर दी, शादी कर दी इस लड़की के साथ, तो इसके शुक्राणु और इसके अंडाणु इसकी संतान में चले जाते हैं। फिर इनकी इसकी शादी कर दी इसके साथ, तो इन दोनों किस प्रकार से ये जो लक्षण है ये पीढ़ी दर पीढ़ी चलते रहते हैं। इन्हें हम क्या कहते हैं? आनुवंशिक लक्षण कहते हैं। क्या कहते हैं? आनुवंशिक लक्षण। जो लक्षण पीढ़ी दर पीढ़ी चलते रहते हैं, किसके द्वारा? युग्मकों के द्वारा। युग्मक मतलब अंडाणु और शुक्राणु के द्वारा। भाई अंडाणु और शुक्राणु मिलेंगे ना आपस में तभी तो लक्षण आगे जाएंगे, वरना कहाँ से जाएंगे, है ना। तो युग्मकों के द्वारा लक्षणों का एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जो संचरण होता रहता है ना, उन लक्षणों को हम क्या कहते हैं? उन लक्षणों को कहते हैं आनुवंशिक लक्षण। क्या कहते हैं? आनुवंशिक लक्षण कहते हैं। और ये बात आपको अच्छे से ध्यान रखनी है। अच्छा, अब नेक्स्ट जो परिभाषा आपको ध्यान रखनी है वो रखनी है वंशागति की परिभाषा। नेक्स्ट हमारा जो पॉइंट है वो है वंशागति। अब हम चर्चा करेंगे वंशागति के बारे में, यानी वंशागति क्या है। आज थोड़ी हवा चल रही है तो ये जो मतलब सामने जो कैमरा लगा रखा है ये हिल रहा है, तो इसलिए मैं क्षमा चाहूँगा। हवा तेज़ आज आंधी चल रही है, इसलिए मैं क्षमा चाहूँगा, थोड़ा सा मैनेज करो कैसे भी करके। अब आनुवंशिकी के वंशागति के बारे में चर्चा करते हैं। वंशागति है क्या? वंशागति का मतलब कोई भी आनुवंशिक लक्षण है उसका एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाना, किसी भी आनुवंशिक लक्षण का एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाना वंशागति कहलाता है। समझिए इस बात को, किसी आनुवंशिक लक्षण का, किसी आनुवंशिक लक्षण का, किसी आनुवंशिक लक्षण का एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में संचरण वंशागति कहलाता है, वंशागति कहलाता है। ये बात आप अच्छे से ध्यान रखोगे। वंशागति किसे कहते हैं? किसी भी आनुवंशिक लक्षण का, किसी भी आनुवंशिक लक्षण का एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में चले जाना, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में चले जाना क्या कहलाता है? वंशागति कहलाता है। क्या कहलाता है? वंशागति। इस वंशागति को हेरिडिटी भी कहा जाता है, हेरिडिटी, हेरिडिटी भी कहा जाता है। इसे हम क्या कहते हैं? हेरिडिटी भी कहते हैं। ये बात भी आपको कहीं ना कहीं ध्यान रखनी है। इसे हम क्या कहते हैं? हेरिडिटी भी कहते हैं। ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। और दोस्तों हेरिडिटी शब्द का गठन कब किया गया था? हेरिडिटी शब्द का गठन किसने किया था? ये बात इंपॉर्टेंट है। हेरिडिटी शब्द का जो गठन है वो 1863 में किया गया था। कब किया गया था? 1863 में। और किसके द्वारा? स्पेंसर नाम के व्यक्ति के द्वारा। किसके द्वारा? स्पेंसर नाम के व्यक्ति के द्वारा, स्पेंसर नाम के व्यक्ति के द्वारा। ये बात आपको ध्यान रखनी है। किसके बारे में? वंशागति के बारे में। यानी कोई भी आनुवंशिक लक्षण है, कोई भी आनुवंशिक लक्षण है, उस आनुवंशिक लक्षण का एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में संचरण होता रहता है, यानी एक पीढ़ी से वो दूसरी पीढ़ी में जाता है कोई भी आनुवंशिक लक्षण, तो उस क्रिया को हम क्या बोलते हैं? उस क्रिया को बोलते हैं वंशागति। क्या बोलते हैं? वंशागति बोलते हैं। और वंशागति को हम क्या कहते हैं? हेरिडिटी भी कहते हैं। क्या कहते हैं? हेरिडिटी भी कहते हैं। और हेरिडिटी शब्द का जो गठन है वो कब किया गया था? 1863 में किया गया था। किसके द्वारा? स्पेंसर नाम के व्यक्ति के द्वारा। ये बातें आपको ध्यान रखनी है आनुवंशिक लक्षण और वंशागति के बारे में। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट चर्चा करते हैं। चलिए ले लिया होगा आपने स्क्रीनशॉट। अब हम चर्चा करते हैं नेक्स्ट। अगला जो topic आता है वो क्या है, वो हमें पढ़ना है।
एक इंपॉर्टेंट बात आपको ध्यान रखनी है, एक इंपॉर्टेंट बात आपको ध्यान रखनी है, मेंडल का जीवन परिचय। और जो मेंडल का जीवन परिचय है वो इंपॉर्टेंट है। यहाँ से क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, क्वेश्चन आपको पूछेगा कि मेंडल के जीवन परिचय को समझाइए। तो अगला जो topic है हमारा वो है मेंडल का जीवन परिचय। यानी आनुवंशिक विज्ञान जब आप पढ़ोगे ना, आनुवंशिकता पढ़ोगे, तब आपको मेंडल के बारे में पढ़ना ही पड़ेगा, क्योंकि आनुवंशिक विज्ञान का जनक किसको माना जाता है? मेंडल को ही माना जाता है। तो जब जब आप आनुवंशिकता पढ़ोगे तब तब मेंडल को पढ़ना ही पड़ेगा। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में क्या करवाया था, मैंने आपको स्टार्टिंग में आनुवंशिकी की परिभाषा बताई थी, फिर मैंने आपको आनुवंशिक लक्षण के बारे में बताया, आनुवंशिक लक्षण क्या होते हैं। फिर मैंने वंशागति बताई, वंशागति क्या होती है। देखिए भाई, ये आपस में है ना, एक दूसरे से रिलेटेड है, एक दूसरे से संबंधित है, ये बात आपको याद रखनी है। आनुवंशिकी क्या है, यानी जीव विज्ञान की ऐसी शाखा जिसमें आनुवंशिक लक्षणों का अध्ययन किया जाता है। जीव विज्ञान की ऐसी शाखा जिसमें आनुवंशिक लक्षणों का अध्ययन किया जाता है, उसको हम क्या बोलते हैं? आनुवंशिकी, है ना। फिर हमने आनुवंशिक लक्षण के बारे में पढ़ा। आनुवंशिक लक्षण क्या होते हैं कि जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में संचरित होते रहते हैं, ऐसे लक्षण जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में संचरित होते रहते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? आनुवंशिक लक्षण बोलते हैं। फिर हमने क्या पढ़ा? वंशागति, यानी आनुवंशिक लक्षणों का एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में संचरित होने की जो क्रिया है ना, उसे हम वंशागति कहते हैं। आई बात समझ में? हेरिडिटी भी कहते हैं, किसने गठन किया, ये बातें मैंने बता दी। अगला जो पॉइंट है वो है हमारा मेंडल का जीवन परिचय। अगला आप हेडिंग लगाओगे मेंडल का जीवन परिचय, मेंडल का जीवन परिचय, जीवन परिचय हेडिंग लगा सकते हो आप अच्छे से, मेंडल का जीवन परिचय। अभी मेंडल ने अपने जीवन में क्या काम किया था, तो सबसे पहले तो जन्म लिया था, उसके बाद ही तो काम किया होगा। तो सबसे पहले बात करते हैं जन्म की। जन्म कब हुआ था, एक एक बात आप ध्यान रखोगे। इसका जन्म कब हुआ था? इसका जन्म हुआ था 22 जुलाई 1822 को। 22 जुलाई 1822 को इसका क्या हुआ था? जन्म हुआ था। ये बात आपको अच्छे से ध्यान रखनी है। अच्छा, कहाँ हुआ था जन्म, किस गांव में हुआ था, कहाँ पर हुआ था, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके स्थान का नाम आपको याद रखना है कि इसका जन्म कहाँ पर हुआ था, इसका जन्म हुआ कहाँ पर था, ये बात आपको ध्यान रखनी है अच्छे से। भाई किस दिन हुआ वो तो हमें पता है, 22 जुलाई 1822 को हुआ था, लेकिन किस स्थान पर हुआ ये बात इंपॉर्टेंट है, किस स्थान पर हुआ था इसका जन्म। तो आप याद रखोगे ऑस्ट्रिया का एक हेजनडार्फ नाम का प्रांत था। क्या था? हेजनडार्फ नाम का प्रांत। ऑस्ट्रिया के हेजनडार्फ प्रांत के सिलिसियन गांव में, सिलिसियन गांव में, सिलिसियन गांव में। ये बात अच्छे से ध्यान रखोगे कि जो मेंडल है उसका जन्म 22 जुलाई 1822 को हुआ था। कहां पर हुआ था? स्थान का नाम ऑस्ट्रिया, एक शहर है, मतलब एक देश है ऑस्ट्रिया। ऑस्ट्रिया जहां पर इस पर जिस प्रकार से हमारे यहाँ पर मतलब जिले होते हैं, उसी प्रकार से वहां पर एक प्रांत था हेजनडार्फ नाम का। और उस हेजनडार्फ प्रांत के किस गांव में हुआ था? सिलिसियन गांव में। यानी वहां पर एक सिलिसियन नाम का गांव था, वहां पर इसका क्या हो गया था? जन्म हो गया था। क्या हो गया था? जन्म हो गया था। अब देखो 1822 से लेके और 1842 तक इसने क्या किया? खेला कूदा, पढ़ाई की। लेकिन फिर बात आती है 1842 की। 1822 से सीधा आपको कहाँ जाना है? 1842 में जाना है। कहाँ पर जाना है? 1842 में जाना है। तो आप याद रखोगे 1842 की कुछ चर्चा। देखिए 1842 में इन्होंने दर्शन शास्त्र से डिग्री प्राप्त कर ली। दर्शन शास्त्र से डिग्री प्राप्त कर ली, डिग्री प्राप्त कर ली। यानी 1842 यानी 20 साल बाद, 20 साल के अंदर इसने दर्शन शास्त्र के अंदर क्या कर ली थी? डिग्री प्राप्त कर ली थी। जैसे आप पढ़ रहे हो 10वीं में, फिर 12वीं करोगे, फिर बीए बीएससी जो भी करोगे ना, तो वो आपकी क्या होती है? डिग्री होती है। तो इसी प्रकार से इसने कौन से सब्जेक्ट से डिग्री प्राप्त की थी? दर्शन शास्त्र से। जैसे आप साइंस मैथ लोगे तो आपकी डिग्री किससे होगी? मैथ से होगी या फिर साइंस से होगी। तो उसी प्रकार से इन्होंने जो डिग्री प्राप्त की थी वो किससे की थी? दर्शन शास्त्र से। दर्शन शास्त्र एक सब्जेक्ट है, जिस प्रकार से मैथ होता है, विज्ञान होता है, इंग्लिश होता है, ये जो एक सब्जेक्ट है ना, उसी प्रकार से दर्शन शास्त्र भी एक सब्जेक्ट है। और इसी दर्शन शास्त्र सब्जेक्ट से इसने क्या की थी? डिग्री प्राप्त की थी। ये बात आपको ध्यान रखनी। कब कर ली थी? 1842 में। कब कर ली थी? 1842 में। अब देखो जब बच्चा जन्म लेता है और वो 15-10 साल का होता है तो उसको कोई टेंशन नहीं रहती भी हमें नौकरी भी लगना है या पैसे भी कमाने हैं, वो खेलता है, कूदता है, पढ़ाई करता है। लेकिन जैसे वो बीए बीएससी कर लेता है ना, उसके बाद उसके दिमाग में ये आ जाता है कि मेरे को कुछ ना कुछ काम करना चाहिए, हम पढ़ लिए लिख लिए, अब हमें नौकरी हमें मिलनी जरूरी है। तो वो नौकरी की तलाश में भागता है। भागता है कि नहीं भागता? बिल्कुल भागता है। तो ये भाई साहब भी भागे। ये भाई साहब भी क्या है, 1842 के बाद इनके दिमाग में आया कि मुझे तो नौकरी करनी पड़ेगी, मेरे पास तो खाने को भी नहीं है कुछ। तो इसने क्या करना शुरू किया? नौकरी की तलाश शुरू करनी शुरू की। और नौकरी इसको मिली थी 1843 में। कब मिली थी? 1843 में। 1843 में, यानी एक साल बाद इसको नौकरी मिल गई। और दोस्तों नौकरी कोई सरकारी नौकरी नहीं मिली थी, इनको नौकरी मिली थी पादरी की, यानी पुजारी की। किसकी नौकरी मिली थी? पुजारी की नौकरी मिली थी। कहाँ पर इनको मिली थी? ब्रून शहर में। कौन से शहर में? ब्रून शहर में। ये बात आपको ध्यान रखनी है। देखिए खुद कहाँ के थे? हेजनडार्फ के थे खुद, तो जन्म इसका हेजनडार्फ में हुआ था। लेकिन इनको जो नौकरी मिली थी 1843 में, वो कहाँ पर मिली थी? ऑस्ट्रिया का जो ब्रून शहर है, ऑस्ट्रिया के ब्रून शहर में, ऑस्ट्रिया के ब्रून शहर में, ब्रून शहर में चर्च के पादरी बने। चर्च के क्या बने? पादरी बने। जिस प्रकार से हमारे मंदिरों में पुजारी होता है, उसी प्रकार से चर्च के अंदर क्या होता है? पादरी होता है। क्या होता है? पादरी होता है। तो 1842 में इन्होंने डिग्री प्राप्त कर ली। 1843 में क्या कर लिया? <coughs> ऑस्ट्रिया का जो ब्रून शहर है, ऑस्ट्रिया का जो ब्रून शहर है, उस ऑस्ट्रिया के ब्रून शहर में ये क्या बन गए थे? पादरी बन गए थे चर्च के अंदर। अब इनको नौकरी भी मिल गई। अब नौकरी मिल गई, कुछ दिन नौकरी की इसने, लगभग 12-13 साल नौकरी की, कोई दिक्कत नहीं, अच्छे से नौकरी कर ली। लेकिन इसने 1856 ईस्वी में, लेकिन इसने 1856 ईस्वी में, है ना, 1856 ईस्वी में क्या किया, एक काम करना शुरू और काम करना शुरू किया 1856 में। यानी इतने दिन कोई काम नहीं कर रहा था, बस ये वहां पर चर्च में रहता, अच्छा खाना पीना करता और आराम से सो जाता, यही काम था इसका। लेकिन इसको 1856 में सुबह सुबह का टाइम था और सुबह सुबह ये उद्यान में, यानी जो उद्यान था ना वहाँ पर, मतलब जो बगीचा था, वहाँ पर बैठे बैठे चाय पी रहे थे। ये बैठे बैठे क्या कर रहे थे? चाय पी रहे थे। तो बैठे बैठे चाय पी रहे थे, तो बैठे बैठे का दिमाग कहाँ गया? एक मटर के पौधे के ऊपर गया। कहाँ पर गया? मटर के पौधे पर। और उस उद्यान के अंदर, उस बगीचे के अंदर मटर का जो पौधा था ना, उसको देखकर उसने क्या किया, कुछ काम करना शुरू कर दिया उस मटर के पौधे पर। उस मटर के पौधे पर क्या करना शुरू कर दिया? काम करना शुरू कर दिया। और यही बात आपको ध्यान रखनी इंपॉर्टेंट। यानी 1843 के बाद बात आती है 1856 की। 1856 में इसने क्या किया, कुछ मतलब संकरण प्रयोग करने शुरू कर दिए। क्या कर दिए? संकरण प्रयोग। यानी मटर के पौधे पर, मटर के पौधे पर, मटर के पौधे पर संकरण प्रयोग, संकरण प्रयोग करना शुरू किया, शुरू किया। यानी संकरण प्रयोग होते हैं क्या? संकरण का मतलब यानी जैसे दो पौधे हैं ना, इस प्रकार से दो पौधे मान लो, ये दो पौधे हैं, तो इस पौधे का बीज इस पौधे का बीज लेके आपस में मिला के कोई तीसरा पौधा बना दिया। इस प्रकार से जो क्रॉस होता है ना, क्रॉस, उसको बोलते हैं संकरण। क्या बोलते हैं? संकरण बोलते हैं। तो इसने क्या करवाना शुरू कर दिया, मटर के पौधों के बीच में संकरण करवाना शुरू कर दिया। इधर पौधे का इधर वाले पौधे का इधर वाले से संकरण करवा दिया, इधर वाले का इधर वाले से करवा दिया। इस प्रकार से संकरण करवाने लगा। कब? 1856 में। और मटर के पौधे का आपको रासायनिक नाम भी ध्यान रखना, आपसे पूछा जा सकता है। मटर के पौधे का जो रासायनिक नाम या फिर जो वैज्ञानिक जो नाम है ना, वो आपको ध्यान रखना है। इसका वैज्ञानिक नाम क्या है? Pisum sativum, Pisum sativum, Pisum sativum. तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे कि जो मेंडल है उसने संकरण प्रयोग किस पौधे पर किए थे? तो ध्यान रखोगे मटर के पौधे पर या फिर पाइसम सेटाइवम पर। क्या? मटर के पौधे पर या फिर पाइसम सेटाइवम पर इन्होंने क्या किए? प्रयोग किए। क्या किए? प्रयोग किए। तो जन्म हो गया, पढ़ाई कर ली, नौकरी मिल गई, फिर इसने 1856 में क्या करना शुरू कर दिया? प्रयोग करना शुरू कर दिया। फिर इसने 7 साल तक प्रयोग किया। कितने साल तक किया? 7 साल तक। 7 साल तक इसने प्रयोग किया और 7 साल तक प्रयोग करने के बाद फिर क्या हुआ वो हमें पढ़ना है। 7 साल तक लगातार ये क्या करते रहे? प्रयोग करते रहे, लेकिन 7 साल बाद में इसको क्या निष्कर्ष मिला वो बात हमें पढ़नी है। यानी 1856 के 7 साल बाद, 1856 के 7 साल बाद मतलब 1865 में। अब बात कब की आती है? 1865 की आती है। 1865 की। इसने 7 साल क्या किए थे? प्रयोग किए थे। आपको ध्यान रखना है कितने साल प्रयोग किए थे? 7 साल। ये बात लिख लो, 7 साल, 7 साल प्रयोग करने के बाद, 1865 में अपने प्रयोगों के निष्कर्षों को, अपने प्रयोगों के निष्कर्षों को, अपने प्रयोगों के निष्कर्षों को, अपने प्रयोगों के निष्कर्षों को एक मतलब सोसाइटी थी वहां पर, एक सोसाइटी है ना, एक सोसाइटी, उसका नाम था Brunn society of natural history. निष्कर्षों को Brunn society of natural history, natural history के समक्ष शोध पत्र के रूप में, शोध पत्र के रूप में प्रस्तुत किया। ये इंपॉर्टेंट बात है, ये बात इंपॉर्टेंट है, अच्छे से आपको ये बात समझनी है, एक एक बात को समझना है। क्या बताया मैंने? 1856 में इसने काम करना शुरू किया था, 1856 में, ठीक है। 1856 में इसने मतलब प्रयोग किया, 1856 में स्टार्ट किया था। 7 साल तक इसने क्या किया? 7 साल तक इसने प्रयोग किया। 7 साल प्रयोग करने के बाद 1865 में इसने क्या किया था? 1865 में जो भी इसको क्या प्राप्त हुए थे, जो भी इसको जो मतलब निष्कर्ष प्राप्त हुए थे उन प्रयोगों से, उन प्रयोगों से इसको जो बात पता चली थी ना, उन बातों को क्या किया इसने, एक शोध पत्र पर लिख लिया। शोध पत्र का मतलब एक पेज पर लिख लिया, ठीक है। और एक पेज पर लिख करके किसके सामने प्रस्तुत कर दिया? एक Brunn society of natural history नाम की एक संस्था थी, उस संस्था के सामने क्या कर दिया, अपने प्रयोगों के निष्कर्षों को इसने क्या कर दिया, प्रस्तुत कर दिया।
समझो इस बात को अच्छे से। 1856 में इसने काम करना शुरू किया, 7 साल तक इसने काम किया। 7 साल काम करने के बाद 1865 में ये क्या हुआ, अपना काम कंप्लीट करा के और इसने क्या कर लिया था, एक पेज के ऊपर अपने जो भी निष्कर्ष थे, जो प्रयोग इसने किए थे ना, उन प्रयोगों का जो निष्कर्ष था, उन निष्कर्षों को किसके ऊपर लिख लिया था, शोध पत्र पर लिख लिया था। और शोध पत्र पर लिख करके किसके सामने प्रस्तुत कर दिया, एक संस्था थी, उस संस्था का नाम था Brunn Society of Natural History. Brunn Society of Natural History के सामने क्या कर दिया, प्रस्तुत कर दिया, उनको दिखा दिया ये देखो मैंने इस प्रकार से प्रयोग किए हैं और इससे ये ये निष्कर्ष निकले हैं, प्रस्तुत कर दिया। फिर देखो, फिर बात आती है 1866 की। फिर बात आती है 1866 की। 1866 में क्या हुआ, 1866 में इस Brunn Society of Natural History ने अपना एनुअल फंक्शन मनाया। क्या मनाया, एनुअल फंक्शन। यानी ब्रून सोसाइटी, समझना की एक बात को, Brunn Society of Natural History, Brunn Society of Natural History की वार्षिकी में, नेचुरल हिस्ट्री की वार्षिकी में पादप मतलब एक ये जो पादप संकरण पर प्रयोग, ये जो Brunn Society of Natural History थी, इसकी क्या थी, वार्षिकी। वार्षिकी का मतलब क्या था, इसका एनुअल फंक्शन था, है ना। इस Brunn Society of Natural History का क्या था, वार्षिकी। वार्षिकी का मतलब इसका एनुअल फंक्शन था। तो एनुअल फंक्शन में पादप संकरण पर प्रयोग, पादप संकरण पर प्रयोग, पादप संकरण पर प्रयोग शीर्षक से निष्कर्षों को, या मतलब जो इसको प्राप्त हुए थे ना निष्कर्ष, पादप शीर्षक से इसको क्या किया गया था, प्रकाशित किया गया, है ना। प्रकाशित शीर्षक से प्रकाशित किया गया, प्रकाशित किया गया। ये बात आप अच्छे से ध्यान रखोगे। देखो समझो इस बात को क्या बोल रहा है। 1865 में इसने क्या कर दिया था, एक पेज के ऊपर लिख के सोसाइटी के सामने प्रस्तुत कर दिया। लेकिन सोसाइटी जो है ना, ये सोसाइटी, इसकी एक एनुअल फंक्शन था 1866 में। कब था, 1866 में, इसके एक साल बाद, इसके एक साल बाद इसका एनुअल फंक्शन था। तो इस सोसाइटी ने क्या किया, इस सोसाइटी ने क्या किया, इसका जब एनुअल फंक्शन आया ना, तो एनुअल फंक्शन में इसने क्या किया, इस सोसाइटी ने इस निष्कर्षों को क्या कर दिया था, प्रकाशित कर दिया था। कौन से शीर्षक से, उसका शीर्षक आपको ध्यान रखना है, पादप संकरण पर प्रयोग। शीर्षक का मतलब ऊपर ऊपर जो हेडिंग होती है ना, वो हेडिंग लिखी पादप संकरण पर प्रयोग, और फिर नीचे क्या लिख दिया, सारी जो बात इसने लिख के दी थी ना शोध पत्र पर, वो सारी बातें नीचे लिख दी एक पेज के अंदर, मतलब अपनी वार्षिकी के अंदर सभी को बता दिया कि ऐसे ऐसे एक व्यक्ति है और उस व्यक्ति ने क्या किया है, पौधे के ऊपर संकरण का प्रयोग किया है और उसका ऊपर ऊपर हेडिंग क्या दे दी, पादप संकरण पर प्रयोग नाम दे दिया। और फिर ये जो बातें इसकी थी ना, उन सभी बातों को इसने क्या कर दिया था, छाप दिया था, प्रकाशित कर दिया था। कब हुआ प्रकाशित? 1866 में। प्रकाशित कब हुए थे ये? 1866 में हुए थे। ये बात आपको ध्यान रखनी है। प्रकाशित हो गया, बिल्कुल हो गया। फिर क्या हुआ, आगे पढ़ना है हमें, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए, फिर आगे चर्चा करते हैं। बिल्कुल आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब देखिए इसका जो मतलब निष्कर्ष थे, वो निष्कर्ष क्या हो गए थे, प्रकाशित हो गए थे, सभी के सामने आ गए थे। और अब क्या हुआ, उन्हीं प्रकाशित निष्कर्षों के आधार पर, उन्हीं प्रकाशित निष्कर्षों के आधार पर कुछ नियम बनाए गए, आपको ध्यान रखना है। तो ये बात याद रखोगे, इन्हीं निष्कर्षों के आधार पर, इन्हीं निष्कर्षों के आधार पर आनुवंशिकता के नियमों का गठन किया गया। फिर आनुवंशिकता के नियम बनाए गए, आनुवंशिकता के नियम बनाए गए, नियम बनाए गए। आनुवंशिकता क्या बनाए गए, नियम बनाए गए। और इन नियमों को सामूहिक रूप से, इन नियमों को सामूहिक रूप से मेंडलवाद कहा गया। क्या कहा गया? मेंडलवाद कहा गया, मेंडलवाद कहा गया। ये बात भी आपको ध्यान रखनी है कि देखिए जो मेंडल था, मेंडल ने जो निष्कर्ष दिए थे, मेंडल ने जो निष्कर्ष दिए थे उन्हीं निष्कर्षों के आधार पर क्या बनाए गए थे, आनुवंशिकता के नियम बनाए गए थे। और इन सभी नियमों को सामूहिक रूप से, यानी इन सभी नियमों को सम्मिलित रूप से क्या कहा गया, उन नियमों को सम्मिलित रूप से कहा गया था मेंडलवाद। क्या कहा गया था? मेंडलवाद। और मेंडलवाद में कितने नियम आते हैं? तीन नियम आते हैं। कितने नियम आते हैं? तीन नियम। ये नियम हम आगे पढ़ेंगे, टेंशन मत लो। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि जो मेंडलवाद है वो क्या है, मेंडलवाद तीन नियमों का समूह है। तीन नियमों के समूह को क्या कहा जाता है? मेंडलवाद कहा जाता है। और उन नियमों को हम आनुवंशिकता के नियम भी कहते हैं। और वो आनुवंशिकता के नियम किसके आधार पर बने थे? वो निष्कर्षों के आधार पर बने थे जो मेंडल ने पहले दिए थे। ब्रून सोसाइटी को जो निष्कर्ष दिए थे ना, उन्हीं के आधार पर क्या किया गया था, आनुवंशिकता के नियमों का निर्माण किया गया था और उनको सामूहिक रूप से क्या कहा गया था, मेंडलवाद कहा गया था। एक बात आप इंपॉर्टेंट याद रखोगे, मेंडल को आनुवंशिकता का या फिर आनुवंशिकी विज्ञान का जनक कहा जाता है। आनुवंशिकी विज्ञान का क्या कहा जाता है? जनक कहा जाता है। ये बात भी आप अच्छे से ध्यान रखोगे। जनक का मतलब जनक का मतलब पिता, जनक का मतलब होता है पिता, यानी इस आनुवंशिकी विज्ञान को किसने बनाया था भाई? इस आनुवंशिकी विज्ञान को तो मेंडल ने ही बनाया था, इसलिए मेंडल क्या है? आनुवंशिकी विज्ञान का पिता है। क्या है? आनुवंशिकी विज्ञान का पिता है। ये बात आपको अच्छे से ध्यान रखनी है और अच्छे से आपको ये बात याद भी रहेगी। अब सारा काम कर लिया, फिर इसकी क्या हो गई? मृत्यु हो गई। अब इसकी मृत्यु कब हुई थी <clears throat> वो भी आपको ध्यान रखना है। इसकी मृत्यु हुई थी 6 जनवरी 1884 को। 6 जनवरी 1884 को इसको क्या हो गई थी? मृत्यु। 6 जनवरी 1884 को इसकी मृत्यु हो गई और मेंडल क्या हो गया? बिल्कुल इस दुनिया से चला गया बेचारा, और बहुत अच्छा काम करके गया। इसने प्रयोग बना दिए थे, कौन से कौन से नियम बना दिए थे? मैं मतलब आनुवंशिकता के नियम बना दिए थे, और वो आनुवंशिकता के नियम अभी तक हमारे काम आते हैं। जो भी काम करते हैं उसमें काम आते हैं, है ना, आनुवंशिकता के नियम। तो महत्वपूर्ण है यह आनुवंशिकता के नियम, आपको पढ़ना भी जरूरी है, आपके एग्जाम की दृष्टि से भी जरूरी है, और वैसे हमारे ज्ञान के लिए भी ये बातें जरूरी हैं। तो उम्मीद करता हूँ आज का सेशन आपको अच्छा लगा होगा। तो 2-3 दिन से तबीयत डाउन चल रही है, मैं क्षमा चाहता हूँ आपसे, पूरा पढ़ा नहीं पा रहा हूँ अच्छे से, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करता हूँ आपकी क्लास मिस ना हो, है ना। आप मैनेज करो थोड़ा सा, ठीक हो जाऊँगा जल्दी ही। उसके बाद अच्छे से आपको पढ़ाएंगे, ज़बरदस्त तरीके से आपको नोट्स भी देंगे। लेकिन फिर भी मैं कोशिश पूरी करता हूँ कि मैं आपको पढ़ाऊँ, अच्छा पढ़ाऊँ। और जो भी मैंने आज बात आपको बताई है, सबसे पहले मैंने आपको बताया था आनुवंशिकी क्या है, फिर आनुवंशिक लक्षण क्या है, वंशागति क्या है, है ना, मेंडल का जीवन परिचय क्या है, ये बातें मैंने बताई हैं। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आई होंगी। अगर समझ में आई है तो वीडियो को आप लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर करेंगे, और Telegram पर फॉलो करके आप नोट्स भी डाउनलोड करेंगे। आज की इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Have a nice day, thank you, bye bye.